बहुत ही कमाल के यूज़फुल टिप्स आप लोग के लिए लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ और जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा और एकदम न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स है। और फ्रेंड्स, ये सब टिप्स एंड ट्रिक्स वही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जो मैं खुद फॉलो करती हूँ और सारे टिप्स आपको बहुत ही अमेजिंग लगेंगे और सारे जो मैंने जुगाड़ भी किया है वो भी आपको बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगेगा। तो चलिए फटाफट से हम वीडियो को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी पहली टिप्स है इस तरह की पॉलीथीन्स को लेकर। फ्रेंड्स, इस तरह की पॉलीथीन्स फ्रेंड्स हमारे घरों में होती है, मैगी, बिस्किट या कोई भी चीज़ खाते हैं ना फ्रेंड्स, तो क्या होता है, इसे हम ऐसे फेंकते हैं ना तो ये उड़ता है और ये बहुत ज़्यादा बेकार लगता है। तो इस तरीके का आप एक बॉटल ले लीजिए फ्रेंड्स और नाइफ़ को गर्म करके आप इस तरीके से कट कर लेंगे ना तो बहुत अच्छे से कट हो जाएगा। और जानते हैं फ्रेंड्स, इस तरह की जो पॉलीथीन्स होती हैं बहुत हार्ड होती हैं और ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छी नहीं होती हैं। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, इसे हम जब इस तरह से फेंक देते हैं ना तो इसे गाय वगैरह भी खा लेते हैं, जो बहुत ज़्यादा उनके लिए उनके लिए जान को ख़तरा हो जाता है। तो हमने क्या करना है, इस तरह की जो पॉलीथीन्स होती है फ्रेंड्स, इस तरीके के प्लास्टिक के बॉटल्स भी हमारे घरों में होते हैं और इस तरह से कट लगा के हमने सारे बॉटल्स जो भी आपके महीने भर के इस तरह के पॉलीथीन्स है ना, सारे को आपको फोल्ड कर करके भर लेना है फ्रेंड्स। और जितना भी फ्रेंड्स ये इतना ज़्यादा भरा जाएगा ना फ्रेंड्स कि बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा और एक छोटे से बॉटल में बहुत ज़्यादा पॉलीथीन्स आपके महीने भर की आ जाएंगी। उसके बाद आप इसे सेलो टेप से चिपका के आप इसे ढक्कन लगा के फेंक देंगे ना तो ये आराम से कोई भी इसे उठा के फेंक देगा। और अदरवाइज़ अगर आप इस तरीके से नहीं रखेंगे, ऐसे फेंक देते हैं ना, तो इससे जो जानवर होते हैं जो रोड पे घूमते हैं वो सब इसे खाते हैं ना तो उनकी जान भी इससे चली जाती है। तो I hope आपको ये टिप्स बहुत अच्छा लगा होगा और ये ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए फ्रेंड्स अगर आपको ये किसी भी पॉइंट पे यूज़फुल लग रहा है तो। तो इस तरीके से आप पूरे महीने का जो डब्बा हमारे घर में होता है ऐसे इकट्ठा करके आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स है लौकी को लेकर। फ्रेंड्स, बिना कोई विनेगर या बिना कोई एल्यूमिनियम फॉइल या कुछ भी बिना लगाए हम लौकी को कैसे घरेलू तरीके से फ्रेश कर सकते हैं बिना एक भी पैसा खर्च किए, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरह की जो पॉली बैग्स होती है ना, पॉली बैग्स या आजकल तो फ्रेंड्स आजकल तो इस तरीके का जो कॉटन का बैग आता है यही वाला यूज़ हो रहा है और इसी इसी को दिया जा रहा है मार्केट वगैरह में भी, ताकि हमारा एनवायरनमेंट क्लीन रहे। तो आपने क्या करना है, उसे गीला करके कॉटन के इस बैग को और इस तरीके से आप अपनी लौकी वगैरह रख दोगे ना, कोई एल्यूमिनियम फॉइल या कुछ भी आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपका लौकी एकदम फ्रेश रहेगा।
उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स बहुत ही यूज़फुल है हम हाउस वाइफ के लिए और सभी के लिए बहुत यूज़फुल है फ्रेंड्स। अगली टिप्स ये है फ्रेंड्स, इस तरह का जो बर्तन मांजने वाला होता है, स्टील का या कोई भी जूना होता है, तो उसको आप जब धो के रख देते हो ना तो वो मतलब अगल बगल बहुत ज़्यादा गंदा करता है और पानी उससे बहुत ज़्यादा टपकता है। तो इसके लिए बहुत ही अमेजिंग हैक लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो आप सोच भी नहीं सकते हो और आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा फ्रेंड्स। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, कोई भी छोटा सा बॉटल जो भी है, कोल्ड ड्रिंक का है या कोई भी जूस वगैरह का है, आप इस तरीके से उसको कट कर लीजिए फ्रेंड्स। और एक नाइफ़ आप हमेशा रख लीजिए डीआईवाई करने के लिए, जो नहीं तो क्या होता है फ्रेंड्स, कट करने से ना ये ख़राब भी हो जाते हैं जो नाइफ़ होते हैं, इसलिए मैं ये नाइफ़ हमेशा रखी रहती हूँ। और हमने इस बॉटल को इस तरीके से कट कर लेना है, ठीक है। और कट करने के बाद क्या करना है फ्रेंड्स, आप देखेंगे कितना अच्छा मैं इसका यूज़ बता रही हूँ आपको। आपको इसको लेना है, नीचे का जो ढक्कन है उसे आपको खोल देना है और खोलने के बाद क्या करना है, आपको ऐसे रख देना है। और जो भी आपका मांजने वाला होता है ना स्क्रबर, उसे आप इस तरीके से रखोगे ना तो जो भी इसका पानी झड़ेगा ना वो इस बॉटल में गिर जाएगा और आप इस पानी को फिर गिरा दीजिए, वापस से रख दीजिए और ये देखने में भी ठीक लगेगा और आपका जो अगल बगल का प्लेटफॉर्म है वो भी गंदा नहीं होता है। तो आप जिस भी चीज़ से मांजते हैं, धोते हैं, आप उस तरीके से इसको ऐसे रख सकते हो। तो है ना बहुत ही अमेजिंग टिप्स फ्रेंड्स, तो इसे ज़रूर शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा और प्लीज़ जो चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। It's absolutely free and it means a lot. तो आई होप आपको मेरी ये वाली टिप्स बहुत पसंद आई होगी। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स है इस तरह से तेज पत्ता को लेके। फ्रेंड्स आजकल के सीज़न में बहुत मक्खी मच्छर घूम रहे हैं, तो उसके लिए हमने क्या करना है, तेज पत्ता को लेके इस तरीके से थोड़ा सा जला देंगे ना, पूरे कमरे में धुआँ कर देंगे ना, आप देखेंगे मक्खी मच्छर बहुत हद तक कम हो जाएगा, हद तक क्या कम हो जाएगा अगर डेली करेंगे। और ना और इससे जो जो खुशबू आती है ना वो भी बहुत अमेजिंग होती है। और दूसरा हैक है फ्रेंड्स, आप इस तरह का दिया ले लीजिए, उसमें कपूर और तेज़ पत्ता डाल दीजिए और उसके बाद जब आप इसे जलाएंगे ना बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी और इससे भी आपके जो मक्खी मच्छर है ना वो दूर भाग जाएंगे और आपका घर जो है वो सुरक्षित रहेगा मक्खी मच्छरों से। और इसकी जो अरोमा है, इसकी जो खुशबू है ना वो बहुत अच्छी लगती है। तो ये टिप्स भी आप अपना के देखिएगा फ्रेंड्स, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो दोनों टिप्स आप कर सकते हो फ्रेंड्स, तेज़ पत्ते को भी आप उसका धुआं भी दे सकते हो और चाहो तो तेज़ पत्ते और कपूर का दे सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी एक बहुत अच्छी अमेजिंग टिप्स है जो हम लोग ना बहुत ज़्यादा परेशानी क्रिएट करती है। इस तरह की जो पॉलीथीन्स में गठान लग जाती है ना फ्रेंड्स, जल्दी खोलता नहीं, बट एक बहुत अच्छा हैक है जिससे ना आप चुटकियों में इसे खोल सकते हो। आपको करना क्या है फ्रेंड्स, ये पॉलीथीन लेनी है और जहाँ से ये बंधा है नॉट ना, वहाँ से आपको इसको ना रोल करना है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि नहीं तो इसको खोलना इतना मुश्किल होता है ना, कैंची से कट ही करना पड़ता है और फिर ये किसी काम का नहीं होता है। तो हमने क्या करना है, देखिए इस तरीके से मैं रोल कर रही हूँ ना, तो इससे धीरे होगा, आप उंगली फंसा लेंगे और इस तरीके से करेंगे एकदम टाइट, जितना टाइट आप इसको कर सकते हैं ना तार की तरह वैसा कर लेंगे। उसके बाद आप देखेंगे फ्रेंड्स सेकेंड भी नहीं लगता है और आपकी जो पॉलीथीन है ना वो खुल जाती है। तो आप इस टिप्स को अपनाइएगा, आपका घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा, पॉलीथीन भी ख़राब नहीं होगी। तो फ्रेंड्स ये टिप्स ना बहुत ही अमेजिंग, क्योंकि हम लोग अक्सर ग्रॉसरी वगैरह लाते हैं ना तो नहीं खुलता है और फिर हमको गुस्सा आती है, फिर हम इसे सीजर से काट देते हैं। तो आप इस टिप्स को अपनाइएगा, इससे आपकी पॉलीथीन भी यूज़ होगी और आपका जो टेंशन है वो भी कम हो जाएगा। I hope आपको मेरी ये टिप्स अच्छी लगी होगी। उसके बाद अगली टिप्स फ्रेंड्स बहुत अच्छी है, बहुत यूज़फुल है फ्रेंड्स। अक्सर जो हमारे बर्तन होते हैं वाइट तो में तो बहुत ज़्यादा हल्दी के दाग दिखते हैं, स्टेन्स दिखते हैं, बट दूसरे बर्तन भी अगर है ना उसमें इस तरह के दाग अगर आपको दिख रहे हैं ना, तो एक बहुत ही अच्छा मैं आपको हैक बता रही हूँ क्या करना है। आपने जो थिनर होता है ना, जो नेल पेंट हम जिसको लगाते हैं, और उसका कॉटन ले लीजिए और उसमें आप थोड़ा सा थिनर लगा लीजिए, थोड़ा सा फ्रेंड्स ले लीजिए। और उसके बाद जब आप इस प्लेट को साफ़ करेंगे ना तो आप खुद देखेंगे जो स्टेन्स है ना इतना अच्छे से क्लीन होता है ना, कोई दाग धब्बा हमारे प्लेट में नहीं होगा। देखिए सारा जो हल्दी है वो इस कॉटन ने ले लिया है, सोख लिया है और हमारी प्लेट एकदम क्लीन हो जाती है। और ये बहुत यूज़फुल टिप्स है फ्रेंड्स, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा और आपके बर्तन एकदम, आपका जो वाइट प्लेट एकदम क्लीन हो जाएगा। I hope आपको मेरी सारी टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स। अच्छी लगे तो please like share comment subscribe. मिलेंगे कल फिर नई videos में। Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.